आजकल बहुत से बीमारियां ऐसी हो गई हैं कि मनुष्य को मौद के मुभक ले जा सकती हैं क्योंकि आजकल के मनुष्य का इम्योन Philippeare इस्टैल और जो आपका खानपान है और सरी rzeczy committee को कमजोर कर रहा है परिणाम सरूप बेक्टिरिया आपके सिरी को अंदर से खतम करने लगता है और इंसान की अंततर मौत हो जाती है कुछ उतो किटानो जनीत बीमारियां ऐसी होती है कि उनको पैचान पाना भी मुश्किल होता है आज के इस वीडियो में आपको एसी एक विमारी टाइफाइड के बारे में बताने वाला हूँ टाइफाइड क्या होता है ये कैसे फैलता है इसके क्या लक्षन है और अंत में बात करेंगे इसके क्या कुछ गरेल उपा हैं जिससे आप इसको ठीक कर सकते हैं तो आप बने रहे हमारे वीडियो के साथ और वीडियो को पूरा एंड तक देखिए नमस्कार दोस्तों मैं दिनेश सिंग राजप्रोईत स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब के चैनल दिनेश हैल्त में दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं टाइफाइट क्या होता हैं जो आपके सालमो नेला नमेक एक बेक्टिरिया होता है उसके करण फैलता है विश्वबर के अगर बात करें तो 20-21 मिलियन लोग इससे संकरमित होते हैं और लगबग इन मैसे दो लाग लोगों की इससे मृत्य हो जाती है यह टाइफाइट आपके जो है यह टाइफाइ लगते हैं तो आपको इतना पता नहीं चलत पाता है लेकिन अगर इसका समय पर इलाज नहीं करवाते हैं तो यह आपको मौत भी दे सकता है अब बात करते हैं इसके कुछ लक्षणों के बारे में सबसे पहले आपको बता दूं कि इसके लक्षण एकदम से जो है आपको दे है और वह सरदर जो है लगातार बना रहता हैं बहुत तेजिए ठंड लग कर आपको बुखार आता है और बुखार का जो तापमान होता है वह बढ़ता रहता है इसके अलवाब कुछ major कारणों की किस कारण से टाइफएड हो सकता है तो सबसे पहला तो कारण है आप जो है साब सफाई का ध्यान नहीं रखते हैं अगर मतलब आप साब पानी नहीं पीते हैं और जो अच्छा ताजा पोस्टिक बोजर नहीं करते हैं तो आपको टाइफएड होने के चांसे हैं तो ऐसा बोजर में आपको नहीं करना चाहिए अगर आपको सामान यह सा सर्दी जुखाम है और आप इसको हलके में ले रहे हैं साथ में बुखा रहे हैं तो इसको हलके मिलकुल ना लें और शरीर की एच्छे से देख बाल करें डॉक्टर पर जाएं आप इसका इलाज क क्यों होता हैं अब बात करते हैं इसके कुछ नुक्सान की आपको क्या नुक्सान हो सकते hanya nuclear आपको इं Kelvin कि इसे हो जाएगी सब्सक्राइब करते हैं तो इसके अगर आपको मस्तिक्स का ज्वर हो सकता है यानि दिमाग का बुखार वह आपको हो सकता है इसके अलावा निम्यूनिया खेल से इसके निदान करें सो इसके कुछ उपचार की बात कर लेते हैं तो आप पता चल गतुर कैसे पास जाते हैं ठीज help होटी हैं अध्र संफेल आपको मपना देक्रिया डिती हैं और इसका बिलकुल यàItウ nearly Portuguese नहीं है इसका इलाज बिल्कुल आपको मिल जाएगा एंटिबियोटिक से इसका इलाज हो जाता है अब बात करें इसके कुछ गरण उसको की तो आप पुदीना और जो अद्रक होती हैं उनका जो है काड़ा बना के पी सकते हैं यह जो है आपके बेक्टिरिय को खतम करते हैं यह इनका सब्सक्राइब करते हैं तो दोस्तों आशकरतों आपको टाइट के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी कुछ भी रह गया हो या मुझे कुछ बताना भूल गया हूं तो आप जो नीचे कमेंट कर दीजिए मैं आपको जो है उसके रिलेटरी आपको इनफोर्मेश कर दीजिए मैं